एक लड़का जो लड़की को बच्पन से प्यार करता है पर उस लड़की ने हमेशा उसे मैनोपिलेटी किया इनकी लोग स्टोरी का अंद क्या होगा हेलो फ्रेंट्स आज मैं आपको ग्रेट एक्स्पेक्टेशन ही 1998 की एक रोमेंटिक हॉलिवड मुवी एक्स्पेक्टेशन करने वालो हूँ बन कर दिया वो कहता है मेरे बारे में किसी को भी कुछ भी मत पता ना अगर तुमने बता दिया तो तुम्हें मैं मार डालूंगा फिन जब शान्त हुआ तो उस आदमीन उसे का इजाओ और मेरे लिए कुछ फूड वेकरा लेकर आओ वो एक क्रिमिनल है जो जेल से भाग चुका है अपने कव्स खोलने के लिए उसे बोल्ड कटर की जरूरत थी फिन बहुत ही डर जाता है और वैसे घर आ जाता है बच्वन में उसके पैरेंस गुजर गए थे अब वो अपनी सिस्टर और सिस्टर के बॉइफरेंड के साथ रहता है सिस्टर के बॉइफरेंड ने उसे पूचा कि कुछ अलग लग लग रहा है क्या हुआ फिन को लग रहा था कि सिस्टर के बॉइफरेंड को बता दिना चाहिए पर वो कुछ भी नहीं कहता उस आदमे ने उसे खाना और बोल कटर लाने के लिए खा था राद में फिन सब चीजे लेकर उस क्रिमिनल के पास भोज गया उसने उसके लिए कुछ अलकोल, कुछ मेडिसिन भी लाई हुई थी क्रिमिनल फिन से गयता है कि मेरे साथ चलो क्योंकि उसे फिन की बोर्ट की ज़रुवत थी ये इसी बोर्ट पर बॉर्डर क्रॉस करकर मेक्सिको जाने वाले थे पर तबी अचानक से बोर्टर की पुलिस ने ने देख लिया ये क्रिमिनल जल्दी से बोर्ट से उतर जाता है और एक जगा पर जाकर रूख गया पुलिस ने फिन से बात की उससे पूछा तुम यहां कर क्या रहे हो फिन गयता है कि मैं ऐसे हैंग आउट कर रहा हू तो पुलिस उसे ले कर जाकर उसे घर छोड़ देते है घर आने पर फिन अपनी सिस्टर के बॉइफरेंड के साथ जिसका नामे जो काम पर जाता है इनके स्टेट के सबसे अमीर लेड़ी के घर पर इनने काम करने के लिए जाना था जब ये लेड़ी यंग थी तो उसके शादी में उसका गुरूम उसे छोड़ कर चला गया था उसके बाद से वो पागल हो गई इसी वज़े से उसका घर तहसनेस पड़ा हुआ था इसी का काम फिन और जो करने वाले थे जो घर में गया और फिन बाहर ही रूख गया वही गार्डन में फिन ने एक लड़की को नोटिस किया वो अचानक से वहाँ से चली भी गई थी जो घर में गया और उसके लिए पैसे रखे हुए थे कोई भी काम उसे नहीं करना पड़ा तो उस लेड़ी पर बहुत असता है घर आने पर फिन की सिस्टर को उसी लेड़ी का कौल आया था वो लेड़ी फिन को अपनी ग्रैंड डॉटर के साथ खेलने के लिए बुला रही थी जो और फिन की सिस्टर दोनों बहुत ही खुश हो जाते है क्योंकि फिन को अच्छे बैसे मिलेंगे यही टीवी पर फिन देखता है कि वो क्रिमिनल पकड़ा जा चुका है अगली दिन फिन उस लेड़ी के पास कया इस लेड़ी का नाम था नोरा वहाँ पर वो नोरा की ग्रैंड डॉर्टर एस्टेला से मिला जो बहुत ही ब्यूटिफुल थी नोरा फिन से मिलती है वह डार के लिए उसके साथ डांस करने लगती है वो खुद बोर हो रही थी तो इसी वज़े से उसने फिन को बुलवा हुआ हुआ था फिन कहता है मैं डांस नहीं कर सकता पर मुझे ड्रॉइंग आती है नोरा ने उसे इनकरेश किया वो एस्टेल का पोट्रेट बनाने के लिए उसे कहती है पोट्रेट बनाती हुए उससे पुछती है तुम्हें एस्टेल के बारे में क्या लगता है फिन कहता है कि वो बहुत ही beautiful है नोरा कहती है इसके बाद Finn और Stella जब नीचे आ है तो घर में फाउंटन चल रहा था इसी फाउंटन से Stella पानी बीती है उसने Finn को भी ट्राय करने के लिए कहा Finn जब वे ट्राय कर रहा था तब एस्टेला उसे किस कर लेती है उसे बहुत अच्छा लगा इस मुवमेंट को कैप्चर करने के लिए घर जाकर उसकी पेंटिंग मनाता है इसके बाद एक दिन उसकी सिस्टर उसे छोड़ कर चली गई और कभी भी वापस नहीं आई सिस्टर के बॉइफ्रेंड ने हमेशा Finn का खैल रखा उन्होंने सिस्टर के बारे में बाद में कभी भी बात नहीं की फिन और एस्टेला एक साथ घुल मिलने लग गए थे इसी तरीके से ये दोनों बड़े हो गए एक दिन एस्टेला को पार्टी में जाना था पर नोरा उ उसे वापस लाने के लिए कोई भी नहीं था फिन कहता है मैं उसके साथ जा सकता हो एस्टेला को यह सही नहीं लगता पर वहाँ जाने का उसका यही ऑप्शन था इस पार्टी के लिए फिन बहुत एक साइटेड हो गया अच्छा सा सोट वेगरा पहन कर जब वो इस लेकर आया फिन ने बना हुए सारे ड्राइंग्स उसने देखे उसे बहुत यह अच्छे लगे वो कहती है तुम्हें नियॉयॉक जाना चाहिए सारे आर्टीस होई जाते हैं अगर इस टाउन में रहे तो तुम्हारा कोई भी फ्यूचर नहीं रहेगा इन्हीं ड्राइंग वो उसके पास आगे फिन उसे टच करने लगता है एस्टेला ने उसे किस कर लिया तुरन बाद उससे वो दूर चली गए फिन कहता है कि हुआ क्या उसे लेट हो चुका था तो अब घर जाना था कुछ फ्रेंच में बोलकर यहां से वो चली जाती है वजपन से लेकर आज त कहती है मेरी शादी में मेरा बॉइफ्रेंट मुझे छोड़ कर चला गया था वो ऐसा कर कैसे सकता था आदमें बहुत ही घटेया होते है उन्हें उसके लिए भूगतना पड़ेगा मैंने जो गलती की एस चला कभी भी नहीं करेगी उसने फिन को बताया कि अपनी करना भी छोड़ दिया था वो कहता है अब मैं खुद को खड़ा करूंगा अच्छे से उसने फिशिंग विगरा सीखिए जैसे टाइम बिता गया वैसे वो इमोशनली स्टेबल था एक दिन अचानक से एक लॉयर उसके पास आता है उसने उसे का मैरे इंपलायर ने तुमार टिकिट दे दिया एस्टेला के जाने के बाद फिन ने पेंटिंग्स छोड़ दी थी और वो एक काम नहीं करना चाता था पर थोड़ा सोचने के बाद इसके लिए रेडी हो जाता है उसे लगता है कि इस सब अरेंज करने वाली नोरा ही होगी तो उसे मिलने के लिए हो गया उसने उसे कहा कि मेरा नूइ-York में एक्जिबिशन है फिन को पता था कि एस्टेल भी नूइ-York में ही है तो नोरा से भुछता है क्या वहाँ मुझे जाना चाहिए मैरा आर्ट एक्जिबिशन है नोरा कहती है ऐसी ओपर्चनिटी बहुत ही कम ही मिलती है तो मैं ले रेना चाहिए अपने एक्जिबिशन के लिए मुझे भी इन्वाइट करना इसके बाद फिर फिन न्यूयॉक में पहुच गया फिन का एक्जिबिशन तो है और उसके पास कोई भी पेंटिंग नहीं थी वो पेंटिंग करने के लिए डर रहा था वो सोच रहा था कि लोग उसके काम को जज़ करेंगे आर्ट गैलरी की मैनेजरों से कहती है मुझे तुम्हें आर्टिस दिखता है तुम्हारे पास एट वीक्स है इसमें कुछ तुम ट्रॉक कर सकते हो या सेकंड ऑप्शन या न्यूयॉक में घूम लो जैसे आये थे वैसे वापस चले जाओ फिन को अपने आपको प्रूव करना था तो चलेंज वो एक्सेप्ट कर लेता है जब उसने ट्रॉक करने की कोशिश की तो पहले जिस तरीके से करता था वह इसे फिर से करने लग गया फिन रियलाइस करता है उसके पास एक गिफ्ट है उसने इग्णोर किया था पर यह फिल से उसके पास वापस आ रहा है तो इस opportunity को जाने नहीं देगा एक जगा पर उसने फाउंडन का टैब देखा जिस तरीके से पानी पीते हुए पर इस friends में से एक उसका boyfriend था फिन को introduce करवाते हुए इस्टेल आने का कि मेरा बच्पन का प्यार है बच्पन में वो मेरी ड्राइंग बनाया करता था इस्टेल आप चाहती है कि फिन उसकी फिर से ड्राइंग बनाए बॉइफ्रेंड ये सब चीजे देखकर नर्वस हो गया थ एक दिन ऐसे ही बिना वताय एस्टेल फिन के घर पर पहुझ गई उसे उसकी पोट्रेट बनाने के लिए गहती है बोर वो न्यूड हो गई फिन भी उसकी बहुत सारी ड्राइंग बनाता है जितना टाइम में उसके साथ थी वो ड्राइंग ही करता रहा एस्टेला को कुछ और काम था तो बिना कुछ बोले ही वहाँ से जा रही थी उसके पीछे भी जबागा उसने पूछा तुम हमेचा मेरे साथ ऐसा करती क्यों हो क्या तुम्हें कुछ भी फील नहीं होता एस्टेला ने कहा कि बच्पन से मुझे एक ही बात पता है इस सारा वर्ल्ड मेरा एनिम एस्टेला को इस सब चीज़े सही नहीं लगती है उसे लगता है कि लोग कभी भी बदलते नहीं इसके बाद जब फिन घर पर था तो एस्टेला का बॉइफ्रेंट उसके पास आया उसने एस्टेला की निव ड्राइंस वहाँ देखी है वो गहता है एस्टेला मुझे जेलस कराने के लिए सब कुछ चीज़े कर रही है मैंने अब तक उसे शादी के लिए नहीं पूछा वो फिन से पूछता है तुम्हें क्या लगता है मुझे प्रपोस करना चाहिए फिन उसे हा कर देता है और कुछ भी बोल नहीं सकता था नेक्सिन में फिन को उसके यह था उसे लगता है नोरा ने एकी रिजन की वज़े से उसे नुई-york भेजा वो होगा कि वो एस्टेल की बरावरी का बन सके सके सकस्वल हो सके एक दिन फिन और एस्टेल यह दूनों पार्क में आये होए थे इन्होंने बहुत सारी बाती की इसके बाद एस्टेला फिन तुमारा ओपिनियन जानना चाहती हो फिन गुस्से में उसे कॉंग्रेचुलेशन केह देता है रात में उसने रियलाइस किया कि उसे ऐसा उसे कहना नहीं चाहिए था वो इस तरीके से उसे जाने नहीं दे सकता हर जगा पर उसने उसे ढूंडा एस्टेला अपने बाद फ् पेठी थी फिन बुशता है कि क्या हुआ वो गहती है मुझे नोरा से मिलकर आना पड़ेगा फिन कहता है कि मैरी एक्जिबिशन तक तुम वापस आ जाओगी एस्टेला कहती है मैं तुम्हारा एक्जिबिशन मिस नहीं कर सकती है इसके बाद बहुत दिन हो गये फिन का एस चला की वज़े से वो डिस्टरफ था यहाँ इस पार्टी में जो सबसे मिलता है जो के कबड़े फिन को अच्छे नहीं लगे जो बहुत ही प्राउट थे वो सबसे कह रहे थे कि फिन बहुत चोटी से टाउन से है बर फिर भी इतने बड़े शहर में इतना बड़ा एक्जि तो पर जो मानता नहीं तो इस बात पर फिन डारेटली उस पर चिला पड़ा फिन को जो लगता है यह जो ने रियलाइस किया वो वेचार हार प्रोकन थे फिन उनके पीछे गया पर वो कहते है जो भी तुमें सक्सेस मिला है यह तुम डिजर्व करते हो इसके बात हो यहाँ कुछ भी नहीं था जिन लोगों से मैं प्यार करता था उन्हें मैंने हर्ट कर दिया रात में वो फिर एस्टेला के घर पर पहुझ गया बाहर खिड़की पर उसे उसके शैड़ो देखी वो चिलाता है कि देखो अब मैं अमिर बन गया क्या तुम्हें यही नहीं चाहिए थ मुझे में जो भी स्पेशल है इस सब कुछ तुम्हारी वज़े से है वो फिर उपर आ जाता है खिड़के में एस्टेल नहीं तो नोरा थी फिन ने बुझा कि एस्टेल लगा है नोरा ने का कि उसके शादी होगी नोरा ने फिर उससे सब कुछ रियालिटी बताए वो कहती है कि आदमियों को किस तरीकी से ट्रीट करना है इस तरीकी से मैनुपलेट हो करें यही डेनी में बचपन से एस्टेल को दे रही थी तुम सिर्फ उसके लिए प्रैक्टिस थे है मैंने तुम्हें वान किया था कि उससे प्यार मत करना वो तुम्हारा दिल ही तोड़ेगी ज इनको इस सब सुनकर बहुत दर्थ हुआ वो नोरा के पास आता है उसका हाथ उसने अपने दिल पर रखने के लिए कहा वो गहता है अब मेरा दिल तूट चुका है जिस तरीके से नोरा का फियांसों से छोड़ कर गया था उस हार्ट ब्रेक में वो पागल होगी उसी तरीके से फिन का भी हार्ट ब्रेक हुआ है नोरा ने अपनी गलती रेलाइस की उसे बहुत बुरा लगा पर अब बहुत ही जादा लेट हो चुका था इस्टेल अपने हस्बंड के साथ एक अलग कंट्रे में चली जाती है आज राज जब फिन अपने घर पर आया तो नीचे कुछ लोग एक आदमी का वेट कर रहे थे इनकी बातों से उसे पता चला कि उस आदमी को मार डालेंगे एक आदमी बिल्डिंग में छूप रहा था तो फिन ने उसे अपने घर में आने के लिए कहा हम देखते हैं कि आदमी वही क्रिमिनल है जिसे बच्पन में फिन ने हेल्प की थी फिन उसे फर्सली पहचान नहीं पाता फिन से बात करने के बाद सकसे जानने के बाद एक क्रिमिनल उस पर बहुत ही जादा प्राउड था फिन ने अभी भी उसे पहचान नहीं था तो एक क्रिमिनल बच्पन में उसने फिन को जिस तरीके से पकड़ा था उसी तरीके से फिर इसे पकड़ लेता है फिन ने उसकी आखों से उसे पहचान लिया फिन आज भी उससे बहुत डर रहा था वो इसे जाने के लिए कहता है क्रिमिनल ने का मैंने बुलिस को कॉल किया है थोड़े टाइम में यहां से मैं चला जाओंगा क्रिमिनल ने सारी पेंटिंग्स देखी उसमें फिन ने उसकी भी एक पेंटिंग बनाए हुई थी वो गहता है तुम कितने बड़े हो चुके हो मैं तुम पर बहुत ही प्राओड हूँ जब वो जा रहा था तो उसने कहा कि लॉयर ने बहुत अच्छा काम किया यह उसी लॉयर के बारे में बात कर रहा था जिसकी वज़े से फिन आज यहा है फिन को क्लियर हो जाता है कि इसी क्रिमिनल ने उसे सारे बैसे दिये थे वो फिर उसके साथ क्या गहता है हम पीछे के दरवाजी से निकल जगते है क्रिमिनल गहता है कि हम में पैरिज जाने वाला हूँ वहाँ की लटकिया, वहाँ के नजारे बहुत ये अच्छे है वो जाने के लिए एक्साइटर था ये चलते जलते स्टेशन पर आये पर जो लोग क्रिमिनल को ढूंड रहे थे वो भी वहाँ पर भोच गये थे ये जल्दी से ट्रेन में चड़ जाते है क्रिमिनल कहता है तुम्हें भी मेरे साथ आना चाहिए हम दोनों बहुत एंज़ाइ करेंगे पर तभी हम देखते हैं जो लोग इसे ढूंड रहे थे ये ट्रेन में भी चड़ चुके थे ये आकर क्रिमिनल को मार डालते है मरते मरते क्रिमिनल सब कुछ बताता है कहता है मैंने लाइफ में बहुत सारी गलत चीज़े की पसिव एक बहुत अच्छी चीज़ की थी तुम्हें नियॉक भीजना मेरे पास बहुत सारे पैसे थे इस सारे मैंने तुम्हें दे दिये है हमेशा तुम आर्टिस्ट की लाइफ जीना इसका मतलब है फिन का सारा आर्ट एक क्रिमिनल नहीं बाय किया था एक इलीगल वे से अपने सारे पैसे उसने फिन को दे दिये फिन की बच्पन की ड्राइंग बुक आज भी क्रिमिनल के पास थे उसे पता था कि बहुत अच्छा ड्राइंग करता है उसने फिन का टैलेंड बच्पन में पहचान लिया था फिन को बहुत बुरा लगा उसी के बास क्रिमिनल की डेथ हो गई आज फिन का सबसे बड़ा हार्ट ड्रेक हुआ था पर उसे ये भी पता चला कि लाइफ ने उसे और एक चांस दिया है पर क्रिमिनल चाहता था कि फिन हमेज़ा खुश रहे वो उस पर प्राउड था फिर इसके बाद फिन अपने घर पर जाता है जोग को उसने हट किया था उसके पास फिर से वापस जाकर अपनी रिलेशनशिप सुधार लेता है जोग पर भी अफिन की कोई भी रिस्पॉंसिबिलिटी नहीं तो उसने भी अपनी न्यू फैमिली क्रियेट कर ली है वो भी खुश था इसके बाद फिन पैरिश चला गया था बहुत सालों बाद जो फिर से अपने टाउं में वापस आया तो फिर से नोरा का हाउस देखने के लिए जाता है उसकी अपडेट हो चुकी थी इस जगह अपर कुछ और बनने वाला था जेज गार्डन में एस्टेल उसे फर्स टाइम मिली थी उसी पर उसे याद करता है पर तभी एक छोटी से लड़की वाँ खेल रही थी उसी का पीछा उसने किया वो एक्चुल में एस्टेल की बेटी है एस्टेल भी इस घर को लास्ट टाइम देखने के लिए आई हुई थी फिन को पता चलता है कि एस्टेल का अब डिवास हो चुका है एस्टेल फिन से मिलकर खुश थी फिन अब और भी फेमस आर्टीस बन चुका है उससे कहती है आज कल में तुम्हारे बारे में बहुत सोच रही थी उसने उसके साथ जो भी किया इस सारी चीज़े उसे रिग्रेट कर दिया वो भुशती है क्या तुम मुझे कभी माफ कर सकते हो फिन कहता है क्या तुम मुझे जानती नहीं वो हमेशा उसे प्यार करता रहा है वो कभे भी उस पर गुसा नहीं हो सकता इन दोनों ने एक दूसरी का हाथ थाम लिया अब ये फर्स टाइम रियालिटी में एक साथ थे इसके पीछे और कोई प्लान नहीं था यही बर ये मूवी एंड हो जाती है एस्टेल एक फॉल्टी गैरेक्टर थी वर फिन ने उसे हमेशा बहुत प्यार किया धोका होने के बाद भी फिन फाइनली उसे माफ कर ही देता है एस्टेल जैसी भी हो ये फिन के लिए कम्प्लीट है ये स्टोरी जब वो बता रहा था तो उसे लगता है कि उसका एस्टेल के लिए प्यार यही इनफ है उसे प्यार करे या नहीं फाइनली अपने प्यार की चर्णी में उसे एक राहत मिली इसे के साथ आज का वीडियो हम खतम करते है अगर आपको अच्छा लगा तो प्लीज लाइक कर दीजेगा मैं बहुत सारी मुविस लेकर आता रहता हूँ तो प्लीज इस चैनल को सब्सक्राइब कर दीजे और बिल नोटिवेशन आइकोन दमने मत भुलेगा हम फिर से मिलेंगे और एक निमुव के साथ तब तक के लिए थैंक्यू और आप अपने आपका खैल रखिया